पूरुपखंड के चानोद गाउं के सरकारी बाली का स्कूल लभौन को कोरोना के आइसुलेशन वाट के लिए आरक्षित रखा गया है पंचायत के ग्राम विकास अधिकारी सुरेश यसिंग रागपुरोहित ने बताया कि जन प्रतिनी दियों की उपस्तिती में बैठक लेकर अधिकारी उन्हें सभी को सतरक रहने को कहा है साथ ही इस बात पर जोड़ दिया है कि बाहर से आने वाले प्रवासियों को सीधे गाउं में प्रुवेश नहीं दिया जाएगा आइसुलेशन बाट में 14 दिन के बाद अगर कोरोना की महामारी के लक्षन नहीं दिखते हैं तो ही मेडिकल टीम के निर्देश अनुसार ही घर आने दिया जाएगा सरपन जलादेवी ने निर्देश दिये और कहा कि गाउं में सभी को अनिवारी रूप से मास्क पहना है अगर किसी को खादे समगरी की आवश्यक्ता पड़े तो तुरंध ही ग्राम पंचायत का रेले या कोरोना बचाओ में लेकि टीम को सुचित करे